श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। शास्त्रों में यह वर्णन मिलता है कि भगवान शिव को यदि शीघ्र प्रसन्न करना है तो शिवलिंग स्वरूप की पूजा करना चाहिए। इस प्रकार पूजा करने से वे भक्त के सभी कष्ट को हर के उन्हें मनचाहा फल प्रदान करते हैं। भगवान शिव को प्रसन्न करने के अनेक ऐसे तरीके हैं जो असर तो बहुत शीघ्र दिखाते हैं, बस महादेव की पूजा थोड़ी सही ढंग से की जाए। भगवान शिव की पूजा से जुड़े कुछ ऐसे ही उपाय हैं जिनके द्वारा महादेव शिव को प्रसन्न कर उनसे मनचाहे फल की प्राप्ति कर सकते हैं। कहते हैं ना, झोली भरी देखी पर देने वाले के हाथ नहीं देखे। तो भगवान शंकर को dhatura kyon chadaya jata hai? शिवमहापुराण के अंतर्गत रुद्र संहिता में वर्णन मिलेगा। मनुष्य के जीवन में प्रतिदिन असत्य बोलने में आता है और असत्य को नष्ट करने के लिए धतूरा चढ़ाया जाता है। भगवान ब्रह्मादेव ने Shiv Ji Ko Dhatura चढ़ाया था जब ब्रह्मादेव का सिर कटा था, क्योंकि उन्होंने असत्य कहा था। तब शिव जी को प्रसन्न करने के लिए स्वयं ब्रह्मादेव ने Shiv Ji Ko Dhatura चढ़ाया था। यह असत्य को नष्ट करता है, इसलिए एक महीने दो महीने में Shiv Ji Ko Dhatura चढ़ाते रहना चाहिए। किसी खास दिन, विशेष दिन में ज़रूर चढ़ाना चाहिए। धतूरा चढ़ाने का भी एक अलग महत्व है। जैसे लक्ष्मी प्राप्ति के लिए हल्दी लगा के धतूरा चढ़ाया जाता है, आयु वृद्धि के लिए चंदन लगा के धतूरा चढ़ाया जाता है, रोग मुक्ति के लिए अबीर लगा के। धतूरे से देवाधिदेव महादेव शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हर हर महादेव।